आप लोगों ने राहूर को 20 साल छोटा कर दिया? नहीं श्रे इन लड़कों को जाता है क्योंकि हम लोग, मैं आलवेज कहता हूँ कि हम, मैं प्लेयर रह चुका हूँ और मैं कोच भी रह चुका हूँ हम सिर्फ इन लड़कों को सपोर्ट कर सकते हैं मैं इस पूरी टॉर्नमेंट में मैंने एक रन भी नहीं किया बनाया है, एक विकेट भी नहीं ली, एक कैच भी नहीं ली हम सिर्फ सपोर्ट कर सकते हैं और सिर्फ मैंने हमारी जो पूरी टीम होती है सपोर्ट स्टाफ की टीम होती है हमारे जो दुसरे कोचेज होते हैं हमारे बहुत अरिक्रिक सपोर्ट स्टाफ की जो टीम होती है मेरा ये मानना है कि वो बहुत मेहनत करते हैं वो काम करते हैं और हम सिर्फ इन लड़कों को सपोर्ट कर सकते हैं जो प्रेशर का सिच्वेशन होती है रंज बनाने हैं विराट को या बुम्रा को या रातिक को या प्रोहित को या सब लोगों को यहां पे यह लोग करते हैं, तो हम इनको सिर्फ सपोर्ट कर सकते हैं, इनको जो चाहिए उनको, हम यह दे सकते हैं उनको, और पूरा श्रेन लोगों को जाता है, उन्होंने ऐसा खुशी का मौका मुझे दिया, एक ऐसा खुशी का मौका मुझे मुझे मतलब मैं शिफ शुकर गुजारू ओन लड़कों का जो जो जन्होंने मेरे मेरे साथ इस एक इतनी अच्छा समय मुझे एक डिया एक एक्स अख्षी अच्छी एक्स्पीरियंस जो दी है तो मैं सिर्फ ये भी कहना चाहूंगा कि हमारी इस टॉर्नमेंट में जो टीम स्पिरिट बहुत अच्छी थी तो इस टीम में ऐसे 11 जो लड़के खेले थे इसमें चार लड़के बाहर भी बैठे थे इसमें मुहमद सिराज ने पहले तीन मैच खेले थी ऐसे में हमलों फास बोलर एक्स्ट्रा खेल रहे थे तो उन्होंने सिर्फ तीन मैच खेले इसमें और तीन ऐसे लड़के थे हमारे टीम में जोटनोंगे बाहर बाहर देगकए कभी ऐसा ने फीम के लिए बहुत इंपौर्टन चीज थी और बहुत इंप्रर्टन चीज होती है जब आप ऐसे टोर्नमेंट्स केलते हैं कि जो बहुँ बैटे हुए लड़के होते है उनकी जो क्या अट्रिटुड होती है तो मैं उनको भी बहुत दाट दे रहने हैं जरूर मोदी जी ये ओलम्पिक में खेलना एक एक क्रिकेटर्स के लिए एक वो मौका मिलता नहीं हमको क्योंकि ओलम्पिक्स में क्रिकेट इस बार फर्स टाइम आएगा है ट्विंटी ट्विंटीएट में तो मेरे ख्याद से बहुत एक बड़ी चीज होगी देश के लिए भी और क्रिकेट बोर्ड के लिए क्रिकेटर्स के लिए कि उस टॉर्नमेंट में बहुत अच्छा करना है और एक जो दूसरे जैसे आपने पहले भी कहा दूसरे जो स्पोर्ट्स है उनके साथ रहना उनके साथ क्योंकि उन स्पोर्ट्स में भी कितने बहतरी खिलाडी है कितने हमारे देश को गर्व लाते हैं और यह जो ओलम्पिक्स इतनी मतलब बड़ी इवेंट है उसमें क्रिकेट का रहना क्रिकेट की लिए गर्व की बात है और मेरे पूरी उम्मीद है कि जो भी होंगे बोर्ड में उस टाइम में हमारी जो बीसी से होंगे वो पूरी तैयारी उस टॉर्नमेंट की लिए करेगी मेरे पूरी उम्मीद है इस टीम में से तो काफी लड़के होंगी ही होंगे उसमें मुझे पूरी उम्मीद है काफी यंग लड़के हैं जैसे रोड़ित है विकाट है अठाइस तक तो बहुत लोग होंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि लड़के आएंगे और वहां पर गोल्ड जीतना मतलब और खुशी की बात हो नहीं सकती तो उस पर पूरा मेहनत करना चाहिए